पहले शिक्षक को गोली मार दी और उसके बाद में रील बनाई, और जब रील बनाई तो उसमें फिल्मी डायलॉग भी बोले। साथियों, ये किस ओर हमारा समाज जा रहा है? शायद आज इस न्यूज को कोई बहुत ज्यादा गहराई से सोचे नहीं, शायद कुछ ऐसा भी हो कि जो ये न्यूज है उसको बहुत सारे लोग हमारे समाज में सही से पढ़ें भी नहीं। ऊपर से बस देख लिया कि रंगबाजी, शिक्षक के पैर में गोली मार, बनाई रील, और बस फिर आगे बढ़ जाएंगे। लेकिन कहते हैं कि जब समाज में कुछ भी गलत होना शुरू होता है तो उसकी शुरुआत किसी छोटे रूप में ही होती है और एक वक्त के बाद में वह बड़ा रूप कब ले लेती है पता भी नहीं चलता है। इस तरह से जो ये छोटी-छोटी गतिविधियां कभी-कभी होती हैं, ये इस तरह के ही जो बच्चे गलत दिशा में जा रहे होते हैं उनके मनोबल को तोड़ती नहीं बल्कि बढ़ाती हैं, जब इनके ऊपर कोई सख्त कार्यवाही सामाजिक रूप से नहीं होती है। तो मैं इस न्यूज को पढ़ने के बाद में थोड़ा सा चिंतित हुआ इस बात को लेकर के कि है हमारा समाज किस ओर जा रहा है, ये छोटे-छोटे बच्चे किस ओर जा रहे हैं। जिस देश के अंदर राम राज्य स्थापित करने की बात कही जाती है, जिस देश के अंदर इस बात का जिक्र होता है कि अब तो देखो इस देश के अंदर सब कुछ सही हो चला है, बेहतर हो चला है, कानून व्यवस्थाएं तो यहां पर अब अपने इतने बेहतर तरीके से कार्य कर रही हैं, क्या मजाल किसी को कोई कुछ भी कह दे। लेकिन शिक्षक के पैर में गोली मारी जाती है और शिक्षक के पैर में गोली मार करके रील बनाई जाती है, उसको सोशल मीडिया पर अपलोड किया जाता है। साथियों, ये कैसा हाल हो चुका है हमारे समाज का। और जब इस न्यूज को पढ़ा मैंने तो उसके बाद में समझ में यह आया कि कोई बहुत ज्यादा बड़ी रंजिश नहीं थी, कोई बहुत बड़ी लड़ाई नहीं थी, दोनों पक्षों के बीच कुछ भी ऐसा गलत नहीं हुआ था कि जिसकी वजह से गोली तक चलाने की बात हो चले। कोई छोटी सी बहसबाजी हुई थी जिसको लेकर के गोली तक चला दी गई। बहुत गलत है इस तरह की समाज में गतिविधियां होना। और मैं तो ये कहता हूं कि इस तरह की गतिविधियां जब कभी भी होती हैं तो उस पर सामाजिक दबाव बनाया जाना जरूरी होता है। समाज को इसे लेकर के चिंतित होना जरूरी होता है। सामाजिक गतिविधियों के माध्यम से हम लोग बच्चों को एक बेहतर दिशा देने का काम कर सकते हैं। अकेला कानून भी कुछ नहीं कर सकता है। कानून अपनी ओर से कानूनी लड़ाइयां लड़ता है और उन लड़ाइयों में कुछ सुधर जाते हैं तो कुछ और बिगड़ जाते हैं।
तो यहाँ पर समाज की ज़िम्मेदारी अधिक बनती है। इनमें से एक लड़का 19 साल का है, दूसरा भी नाबालिग है 18 साल का हुआ भी नहीं है। छोटी छोटी उनकी उम्र है और वो हाथों में पिस्तौल लिए खुलेआम घूम रहे हैं। और शिक्षक तो वो होता है जो समाज का निर्माण करता है, भविष्य का निर्माण करता है। हा? मतलब इस देश के अंदर अब शिक्षक सुरक्षित नहीं रह गए हैं। और ये कोई एक न्यूज़ नहीं है ऐसी। हर साल हम कितनी न्यूज़ देखते हैं, कभी शिक्षक का सिर फोड़ने की न्यूज़ आ जाती है, कभी शिक्षक के साथ मार पिटाई की न्यूज़ आती है। तो सोशल मीडिया पर फ़ेमस होना है, रील बना दी है, किस ओर हमारा देश चल पड़ा है? वाकई में चिंता की बात है, वाकई में चिंता की बात है।